Hello friends, welcome back on my YouTube channel. तो दोस्तों, ये इस ड्रामा की एक्सप्लेनेशन का पार्ट नंबर टेन है। अगर अभी तक आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक भी किया कीजिए। सो गाइस, आज का super comment of the day है आरव शेट्टी का। सो लास्ट पार्ट में हमने देखा था किम बोल रहा था कि सैंग किसी लड़के से मिल रही है। सारे घर वाले हैरान होते हैं और सैंग बोलती है मैं नहीं, किम किसी लड़की से मिल रहा है। दादी बोलती हैं मुझे किम के ऊपर विश्वास है, अगर वो कह रहा है कि वो सिर्फ सैंग को डेट कर रहा है तो फिर वो झूठ नहीं बोल रहा है। नाना जी बोलते हैं तो क्या मुझे सैंग के ऊपर विश्वास नहीं है? उसने कहा है वो किम को सीरियसली डेट कर रही है तो वो भी उसे ही डेट कर रही है। खैर यहाँ पे दादी और नाना जी की वजह से ये लोग बच जाते हैं। अब आगे ये लोग इनसे बोल रहे थे कि तुम जाओ जा करके बर्तन धो साथ में। अब बड़ों की बात तो माननी ही पड़ती है। ये दोनों साथ में बर्तन धो रहे थे और झगड़ भी रहे थे और तभी बाहर बड़ों को आवाज़ आती है प्लेट टूटने की। जब अंदर जाकर ये देखते हैं तो सैंग और किम आपस में झगड़ रहे थे कि प्लेट तुमने तोड़ी है करके। और अब जब सैंग खड़ी होती है तो किम के सिर पर लग जाती है तो सैंग को किम की चिंता होने लगती है। और जब सैंग के हाथ में चोट लग जाती है तो किम उसे बोलता है कि तुम ढंग से काम नहीं कर सकती हो, पहले तुमने प्लेट तोड़ी और अब अपनी उंगली तोड़ ली है। तब नाना जी और अंकल उसको डांटने लगते हैं कि आखिर तू कैसा इंसान है, उसकी चोट लगी है, तू डॉक्टर है, उसकी ड्रेसिंग कर या फिर उसे सुना रहा है। खैर किम इसके बाद सैंग को अंदर ले जाता है ड्रेसिंग के लिए और उसे बोल रहा था पेशेंट का कुछ ज़्यादा ही खून निकल चुका है। सैंग हंस के हाथ वापस लेती है लेकिन किम उसका हाथ छोड़ ही नहीं रहा था कि तुमने सुना नहीं नाना जी क्या कह रहे हैं, मुझे ड्रेसिंग करने दो। लेकिन सैंग अपना हाथ पीछे खींचती है तो किम उसके ऊपर ही जाके गिरता है। इतने में गेट खोल के क्रिस अंदर आ रही थी चिंचू के साथ तो अपनी बहन से बोलती है दीदी कम से कम गेट तो बंद कर लेती। सैंग कहती है तो कुछ गलत समझ रही है। किम से कहती है कि अब तुम्हारे हटने के इरादे हैं भी या नहीं। किम खड़ा हो जाता है। उसके बाद वो सैंग की चुपचाप ड्रेसिंग करने लगा था। वही नेक्स्ट डे क्यूहान यूनी को मनाने की कोशिश कर रहा था, वो मानती नहीं है तो वो बोलता है कि मैं जिंजू को साथ लेने के लिए तो जाऊंगा। लेकिन जब ये लोग जिंजू को लेने के लिए पहुंचते हैं तो पता चलता है कि उसे तो कोई और पर्सन पहले ही ले गया है। यूनी परेशान होने लगती है और क्यूहान जिंजू को किसी की गाड़ी में जाते हुए देखता है। अब यहाँ पे यूनी गुस्से में कॉल कर दिया हीसुंग को कि तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मेरी बेटी को बिना पूछे मुझसे ले जाने की। लेकिन पता चलता है ये काम तो हीसुंग का भी नहीं था। पर अब हीसुंग घबरा के निकल रहा था तो उसे उसके डैड का कॉल आता है और बाद में दिखाया जाता है कि हीसुंग जिंजू को उसके डैड के यहाँ से ही लेकर के आ रहा था। यूनी जिंजू को देख के खुश हो जाती है और उसे क्यूहान के साथ भेज देती है। लेकिन उसके बाद हीसुंग को काफी ज्यादा डांट रही थी कि तुम्हारे और तुम्हारे डैड ने क्या समझ के रखा है जो मेरी बेटी को ऐसे ही ले जाएंगे। खैर हीसुंग को तो इस बारे में कुछ पता ही नहीं था कि उसके डैड ने ऐसा कुछ किया भी है। वहीं दूसरी तरफ खबरें आंटी कुमजा आंटी को जाके बता देती हैं कि सैंग तो हीसुंग के छोटे भाई सी से मिल रही है और उसी ने सारी जानकारी जिंजू की दी है उसे। गुमजा आंटी इस बात पे विश्वास कर लेती हैं और अंकल के साथ झगड़ा करने लगी थी कि सैंग ने हमारी पीठ में छुरा घोपा है। अंकल कह रहे थे सैंग ऐसी नहीं है, लेकिन आंटी वो तो सैंग के पास पहुंच जाती हैं और तो और टाइमिंग भी गलत क्योंकि सैंग तो सी के साथ ही थी। अब आंटी उसे अकेले में ले जा करके यही सारी चीज़ें पूछ रही थी और हाँ या ना में जवाब देने को कहती हैं। अब सैंग हाँ ही बोलेगी कि वो सी से मिल रही है, लेकिन आंटी उसे काफ़ी कुछ सुनाती हैं कि तुमने हमारी पीठ में छुरा घोपा है। वो सैंग की बात तो सुन ही नहीं रही थी। खैर अब आगे सैंग इससे परेशान थी पर दिखा नहीं रही थी। सी उससे बोलता है कि साथ में ड्रिंक पे चलोगी। सैंग हाँ बोल देती है।
वहीं दूसरी तरफ किम वो पहुंच गया था हीसुंग के पास उसे सुनाने के लिए कि मेरी बहन और चिंचू की ज़िंदगी से दूर रहो। और तो और वो हीसुंग से कहता है कि तुम एक लड़की का इस्तेमाल करना बंद करो इन्फॉर्मेशन जानने के लिए। हीसुंग कहता है मैंने कोई इन्फॉर्मेशन नहीं जानी है और भला मैं किसी लड़की का इस्तेमाल क्यों करूंगा इन्फॉर्मेशन जानने के लिए, जबकि मैं चाहूँ तो किसी से भी इन्फॉर्मेशन निकलवा सकता हूँ। खैर किम को समझ में आता है कि उसने सेंग के ऊपर गलत शक किया है और इसीलिए वो सेंग के घर के नीचे उसका इंतजार कर रहा था। सेंग आती तो है लेकिन सी की बैग पे, और वो भी पूरी तरीके से ड्रंक। किम उससे बोलता है कि तुम्हारा काम हो गया है, अब सेंग को मुझे दे दो। तो सी उससे बोलता है सेंग इस समय मेरी बैग पे है तो इस समय वो मेरी है, और ये क्या कि सी सेंग को लेके चल जाता है। किम बस हैरानी से देखता रह जाता है। अब सी सेंग को ऐसी हालत में घर लेके पहुंचता है तो उसके डैड सेंग को उठाने की कोशिश कर रहे थे पर वो तो गिरे ही जा रही थी, इसलिए सी ही उसे उसके बेड तक छोड़ता है। और अब इसके बाद वो अपना इंट्रोडक्शन दे रहा था नाना जी और अंकल को। अंकल को तो उसका आना पसंद नहीं आया था लेकिन नाना जी को वो पसंद ज़रूर आ गया था। और तो और सी बताते हैं कि वो बचपन का दोस्त है सेंग का और फ्यूचर में भी उसका ध्यान रखना चाहता है। खैर नाना जी तो ये सुन के काफ़ी खुश हो जाते हैं। सी यहाँ से चला गया था लेकिन अब नाना जी और अंकल के बीच में इसी को लेकर के बहस होने लगती है। वहीं दूसरी तरफ किम वो सेंग को सी के साथ देख करके काफ़ी ज़्यादा परेशान था। वहीं नेक्स्ट मॉर्निंग जब सेंग उठती है तो उसके डैड उसके ऊपर बहुत ज़्यादा चिल्ला रहे थे और सेंग को इन्हीं लोगों से पता चलता है कि कल रात सी ही उसे छोड़ने के लिए आया था। पर नाना जी वो तो सी के बारे में और जानना चाह रहे थे सेंग से क्योंकि उन्हें सी पसंद जो आ गया था। पर सेंग कहती है फिलहाल वो किम को ही डेट कर रही है। वहीं दूसरी तरफ किम वो इस सबसे इतना इनसिक्योर हो गया था कि बाकी सबको डांटने लगा था अपने काम पे भी। आगे सेंग सी के साथ ऑफिस से नीचे आ रही थी तभी वहाँ पे किम पहुंच जाता है। सेंग का हाथ पकड़ के उसे ले जाने लगा था, मुझे तुमसे बात करनी है। पर सी उसे रोक के कहता है कि सेंग की अपॉइंटमेंट पहले मेरे साथ है, वो मेरे साथ जाएगी, सेंग तुम ही डिसाइड करो। पर अगले सीन में दिखाया जाता है सी इंतज़ार कर रहा था और सेंग तो किम के साथ चली गई थी। खैर किम उसे सॉरी बोल रहा था कि मैंने तुम्हें यूनी नूना के मामले में गलत समझ लिया था, लेकिन गलती तुम्हारी भी थी, तुम्हारी वजह से मिसअंडरस्टैंडिंग हुई है। सेंग बोलती है क्या वाकई? वो गुस्से में जाने लगी थी लेकिन किम उसका हाथ रोक के कहता है सॉरी, सारी गलती मेरी है, मुझे माफ़ कर दो। सेंग कहती है अब इतनी माफ़ी मांग रहे हो तो ठीक है तो मैं माफ़ कर देती हूँ, पर आगे से कोई गलती मत करना। अब सेंग वहीं बैठी रह जाती है तो किम उससे बोलता है क्या तुम जा नहीं रही हो अपने उस दोस्त के पास? सेंग कहती है ऑफकोर्स जा रही हूँ, तुम्हारे साथ बैठने का शौक ही किसे है। खैर वहीं दूसरी तरफ क्यूहान के पास उसकी पागल फैमिली आ जाती है और उससे कहने लगी थी कि प्लीज़ तुम किम के साथ डिनर डेट फाइनल करो, हमें उससे बात करनी है। अब क्यूहान को फैमिली प्रेशर में किम को खान पे बुलाना ही पड़ता है, लेकिन वो अपने भाई से माफ़ी मांग रहा था उसे ऐसे यहाँ बुलाने के लिए। खैर किम तो समझ रहा था कि यहाँ पे क्या होने वाला है, क्योंकि यहाँ पे आंटी और अंकल रिम के साथ किम की जोड़ी फाइनल करने की तैयारियां कर रहे थे। वहीं दूसरी तरफ गुमजा आंटी को यूनी से पता चल जाता है कि सैंग की कोई भी गलती नहीं है और सी उसका बचपन का दोस्त है, सिर्फ इसीलिए वो उससे मिलती है। यहाँ पे यूनी उन्हें सब कुछ समझा देती है कि सैंग गलत नहीं है। अब अंकल भी बोल रहे थे देखा मैंने कहा तो सैंग गलत नहीं है। इतने में ही सैंग वहाँ पे आ जाती है। अब आंटी को गिल्टी महसूस हो रहा था तो वो सैंग से माफ़ी मांगने लगती हैं, लेकिन सैंग उन्हें पहले ही माफ़ कर चुकी थी और इस समय वो अपनी फर्स्ट पेमेंट से सबके लिए गिफ्ट लाई थी और आंटी काफ़ी ज़्यादा खुश हो जाती हैं। वहीं दूसरी तरफ रिम की फैमिली जानबूझ के उसे किम के साथ ही भेज देती है घर पे और ये मैडम भी लाइन मारने का एक भी मौका नहीं छोड़ती हैं। घर पहुंच कर कैसा दिखाती है कि गेट तो खुले ही रह गया था ओपा, प्लीज़ अंदर चलिए, मुझे डर लग रहा है। किम अंदर आके चेक करता है कि सब कुछ ठीक है, अब मैं जा रहा हूँ, लेकिन बोलती हैं जब तक मॉम डैड नहीं आते हैं प्लीज़ यहीं पर रुक जाइए, मुझे डर लग रहा है। अब किम को भी रुकना पड़ता है। वहीं दूसरी तरफ सैंग किम का इंतजार कर रही थी कि वो उसे भी उसका गिफ्ट हाथ के हाथ दे देगी, लेकिन वो इतनी लेट हो गया था कि सैंग को यहाँ से जाना पड़ता है और उसके जाते ही किम घर पे वापस आ चुका था। उसके आते ही मामा जी, जिंजू और अंकल पूछने लगते हैं कि सैंग ने तुम्हें क्या गिफ्ट दिया है। किम बोलता है मुझे कोई गिफ्ट नहीं मिला। तब यहाँ पे किम को पता चलता है कि पूरे घर को गिफ्ट मिला है, बस उसे ही नहीं मिला है सैंग से, क्योंकि उसकी फर्स्ट पेमेंट आई थी। इतना ही काफ़ी नहीं था। जिंजू बोलती है मामा आप सैंग दीदी के फ़ोन पे कॉल करके पूछ लो कि उन्होंने मामू का गिफ्ट कहाँ पे रखा है। तो अब किम को नया झटका मिलता है कि सैंग के पास फ़ोन भी आ चुका है और उसने उसे अपना नंबर तक नहीं दिया है। वहीं नेक्स्ट मॉर्निंग खबरी आंटी पहुंच जाती हैं सैंग की शॉप में और वहाँ जा करके उसके नाना जी और पापा को बता देती हैं कि कल किम ने रिम और हमारी फैमिली के साथ ऑफिशियल डिनर किया था और तो और वो रिम को अकेले छोड़ने के लिए गया था और उसके साथ काफ़ी देर वहाँ पे रुका भी था। ये जान करके नाना जी को बहुत गुस्सा आता है, इतना कि सबसे पहले तो वो खबरी आंटी की क्लास लेते हैं और उन्हें भगाने के बाद किम को काफ़ी कुछ सुनाने लगते हैं मन में कि तभी किम वहाँ पे प्रकट हो जाता है और इसके बाद अंकल किम और सैंग को बैठा करके उनकी क्लास लेते हैं। नाना जी किम से बोलते हैं आखिर कल रात उस लड़की के साथ क्या कर रहा था। अब ये रिम वाली बात जान करके तो सैंग भी काफ़ी हैरान होती है। खैर यहाँ पे नाना जी किम को डांटना रोक ही नहीं रहे थे, तभी सैंग को ही बीच में आकर के बोलना पड़ता है कि मुझे पता था कि किम क्यूहान की फैमिली के साथ डिनर पर गया है, उन्होंने मुझे भी बुलाया था पर मैं बिजी थी इसलिए नहीं गई। किम हैरान कि सैंग उसकी मदद करी है, पर नाना जी उससे कह रहे थे मुझे लगता है ये लड़का तुझे डंप ना कर दे। सैंग बोलती है दुनिया में कोई भी मुझे डंप कर दे पर ये कभी नहीं कर सकता है। अब सैंग किम को बाहर ले जाने लगती है और किम उससे पूछ रहा था दुनिया में कोई भी मुझे डंप कर दे पर ये नहीं करेगा, तुम कुछ ज़्यादा ओवर कॉन्फिडेंट नहीं हो। सैंग बोलती है तुम मुझे डंप ही नहीं कर सकते क्योंकि हम लोग तो रिलेशनशिप में है ही नहीं। किम बोलता है पर हम फेक तो डेट कर रहे हैं। खैर फिर वो हाना से उसका गिफ्ट मांगता है। हाना कहती है क्या? किम बोलता है तुमने जिंजू तक को गिफ्ट दिया है तो मेरा गिफ्ट कहाँ है? हाना से बोलती है तुम्हारे अंदर कुछ पसंद करने वाला है जो मैं तुम्हारे लिए गिफ्ट लाऊंगी। किम कहता है पर फैमिली को शक हो जाएगा। अब सैंग उससे पेनल्टी के पैसे मांगने लगती है कि शक तो उसकी वजह से हुआ था क्योंकि कल रात वो रिम के साथ जो था उसने वही नाइट स्पेंड की थी। किम बोलता है कैसी बातें कर रही हो, मैं बस थोड़ी देर के लिए वहाँ पे था, ऐसा कुछ भी नहीं है। सैंग तो पेनल्टी के पूरे पैसे लेके ही मानती है। और अब आगे जब किम उसे अकेडमी पे छोड़ रहा था तो सैंग उसे गिफ्ट दे के बोलती है देख लो इसके अंदर लोशन है, तुम्हारी रफ पर्सनैलिटी को कवर भी कर पाता है या फिर नहीं। सैंग के उतरते ही किम तो गिफ्ट मिलके कुछ ज़्यादा ही खुश था। अब आगे जब वो हॉस्पिटल पहुंचता है तो सारा स्टाफ उसे thank you बोल रहा था नाश्ते के लिए। किम जब अपने रूम में पहुंचता है तो पता चलता है कि ये नाश्ता तो रिम ने कराया था। किम उससे बोलता है कि आखिर ये सब कुछ क्यों कर रही हो, तो रिम बोलती है ऊपा कल रात आपने मेरे पास रुक करके मेरी हेल्प की थी, अब ये जान करके तो मैं अलग ही गुस्से में वहाँ से निकल जाता है और किम उससे कहता है ये सब कुछ करने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। वहीं दूसरी तरफ सैंग काम खत्म करके जा रही थी तो सी उससे कहता है कि वो उसे आज छोड़ने वाला है। खैर सैंग सी के साथ जाने लगती है तभी रास्ते में उसे यूनी का कॉल आता है, जो कि उससे कह रही थी कि आज वो जिंजू को पिक कर ले उसके स्कूल से, क्योंकि यूनी इस समय ही उनके साथ थी। वो उसे फिर से बात करने के लिए लेके गया था। जब सैंगी वाली बात सी से कहती है तो सी बोलता है कि वो भी जाना चाहता है कि उसे भी एक बार जिंजू से मिलना है। खैर इसके बाद सी सैंग को शॉपिंग के लिए लेके आया था और वो उसे कैब ट्राई करने को कहता है। सैंग कहती है क्यों, क्या ये तुम्हारी गर्लफ्रेंड के लिए है? सी बोलता है क्या तुम जेलिस हो रही हो? सैंग बोलती है भला मैं क्यों जेलिस होंगी। खैर इसके बाद उसे पता चलता है कि ये कैब एक उसके लिए और एक जिंजू के लिए थी। अब आगे दोनों साथ में जिंजू को लेने के लिए जाते हैं और सैंग ने सी को अपने दोस्त की तरह ही जिंजू से मिलवाया था। वहीं दूसरी तरफ आज मिन की मुलाकात क्रिस से होती है, जो कि बिल्कुल भी अच्छी नहीं थी। दोनों एक कॉफी के पीछे झगड़ने लगते हैं। वहीं आगे सैंग सी के साथ जिंजू को लेकर जब घर पहुंच रही थी तभी पीछे से किम भी आ जाता है और फिर जिंजू को इनके साथ में देख करके अलग ही लेवल का गुस्सा होने लगा था। खैर जिंजू के जाने के बाद वो सी से बोल रहा था कि आखिर तुम जिंजू के पास कैसे आए? तो सी बोलता है क्योंकि मैं उसका अंकल हूँ, उसके पास आ सकता हूँ। और अब सी के जाने के बाद वो सैंग को पकड़ के डांट रहा था तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई सी को वहाँ पे लेके जाने की। सैंग बोलती है कि मैंने ऑलरेडी उन्हीं से पूछा था और मैंने उसे सिर्फ अपने दोस्त की तरह ही जिंजू से मिलवाया है। लेकिन अब सैंग उसके ऊपर चिल्ला के बोलती है तुम मुझे कभी भी ट्रस्ट नहीं करते हो, जबकि मैं तुम्हें फालतू का ट्रस्ट करे जा रही हूँ। तुम उस लड़की के साथ थे रात को, फिर भी मैं तुम्हें ट्रस्ट कर रही हूँ। इतने में ही सैंग का फ़ोन रिंग करने लगता है और जैसे वो फ़ोन निकालती है कि उसके हाथ से फ़ोन छीन के देखने लगता है जिसपे the best सी लिखा हुआ था। किम बोलता है कब लिया तुमने ये फ़ोन? सैंग बोलती है सी ने ही दिया है। किम बोलता है भला वो तुम्हें फ़ोन क्यों देगा? सैंग बोलती है ये अकेडमी की तरफ से है। उसके बाद वो फ़ोन रिसीव कर लेती है। सी उससे पूछ रहा था कल क्या वो उसके साथ चलेगी। अब सैंग के कुछ बोलने से पहले ही किम उसके हाथ से फ़ोन छीन के बोलता है कल वो मेरे साथ जाएगी और फ़ोन रख देता है। सैंग बोलती है हिम्मत कैसे हुई दूसरों का फ़ोन कट करने की और मेरे कौन से प्लान्स है तुम्हारे साथ? किम बोलता है तुम भूल गई हो, अगर हम साथ में नहीं जाएंगे तो दादी को शक हो जाएगा। सैंग बोलती है ठीक है, लेकिन इस बार मैं तुम्हारे उस बोरिंग से लेक्चर में नहीं जाऊंगी। किम बोलता है ठीक है दूसरे लेक्चर में चलेंगे। सैंग बोलती है मैं लेके जाऊंगी तुम्हें जहाँ भी जाना है। अगले दिन सैंग किम को लेके जा रही थी एक ऐसे प्लेस पे जहाँ पे कपल जब साथ में चलते हैं तो उनका ब्रेकअप हो जाता है। किम बोलता है ठीक है वहीं चलते हैं, तुम्हारे लिए अच्छा ही होगा। जब ये वहाँ पे वॉक कर रहे थे तो किम और सैंग के बीच में यही बहस हो रही थी कि ये चीज़ सच भी होती है या फिर नहीं। खैर तभी किम सैंग का हाथ कस के पकड़ लेता है क्योंकि सामने से उसने रिम के मॉम डैड को आते हुए देख लिया था। ये लोग आकर के इससे बोलते हैं कि आखिर तुम इस लड़की के साथ क्यों घूम रहे हो, तुम्हें तो रिम के साथ घूमना चाहिए। सैंग बोलती है पर ये तो मुझे बहुत ज़्यादा प्यार करता है तो रिम के साथ कैसे घूमेगा। किम भी बोलता है हाँ मैं तो इसे बहुत ज़्यादा प्यार करता हूँ और यही मेरी वन एंड ओनली फियांसे है। अंकल आंटी तो हैरान वहीं खड़े रह जाते हैं। किम और सैंग आगे आ जाते हैं। आगे किम सैंग से बोल रहा था मैंने कब कहा तुमसे कि मैं तुमसे बहुत ज़्यादा प्यार करता हूँ। सैंग कहती है अभी अभी तो कहा है तुमने। किम इसकी बात पे हंसने लगता है। खैर अब आगे गाड़ी में बैठते ही किम सैंग को एक नया फ़ोन देता है। सैंग कहती है ये किस लिए? किम कहता है तुम्हारे लिए। सैंग दिखाती है कि मेरे पास ऑलरेडी एक फ़ोन है, लेकिन किम गुस्से में उस फ़ोन को पीछे फेंक देता है। सैंग कहती है ये क्या किया? किम बोलता है तुमने कहा था ना वो कंपनी ने दिया है तो तुम्हें अपने पर्सनल मैटर अलग रखने चाहिए। वो सैंग से बोलता है कोई भी लड़का बर्दाश्त नहीं करेगा कि उसकी गर्लफ्रेंड को कोई और फ़ोन दे। कहती है पर तुम मेरे रियल बॉयफ्रेंड थोड़ी ना हो। किम तो उसे कॉन्ट्रैक्ट की टर्म्स याद दिला करके फ़ोन रखने के लिए मना ही लेता है और उसके फ़ोन पे कॉल करता है तो माई फियोन्से लिखा हुआ आ रहा था। अलग ही खुश हो रहा था ये सुन के। सैंग बोलती है ये सब कुछ क्या है? किम बोलता है अब मेरा नंबर फर्स्ट डायल में सेव होना चाहिए। सैंग बोलती है ठीक है मैं तो कर लूँगी, लेकिन तुम्हारे फ़ोन में किसका होगा नंबर फर्स्ट डायल में सेव? किम की तो बोलती बंदी हो जाती है। खैर इसी के साथ ये वाली पार्ट की एक्सप्लेनेशन यहीं पे कंप्लीट होती है। दोस्तों अगर वीडियो पसंद आई है देन वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thanks for watching, मिलते हैं बहुत जल्द।